हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? आपने exercise 1.3 का इससे पहले वाला वीडियो देखा होगा और उसमें पहले दो क्वेश्चंस सबसेट्स को समझने के बाद आसानी से कर लिए होंगे। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 3 पर एंटर करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में हमें एक सेट दिया हुआ है। आप देखिए, अब यहां पर क्योंकि लेवल धीरे-धीरे हम लोगों का बढ़ रहा है, तो यहां पर इस सेट में कर्ली ब्रैकेट के अंदर एक और एलिमेंट दिया गया है जो कि सेट के फॉर्म में है, बट ये कंसिडर तो एलिमेंट ही होगा। और इसके बेसिस पर हमारे को उन स्टेटमेंट्स को लेकर बताना है कि कौन-कौन सी स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट हैं और क्यों। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर क्वेश्चन को सिर्फ आंसर नहीं कर रहे, उसको समझ रहे हैं, उसके कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं। तो जल्दी जल्दी से हर पार्ट में भी हम क्या रीजन है ठीक होने का और गलत होने का दोनों समझते हैं। ध्यान से देखिए पहले पार्ट की तरफ। यहां पर यह कहा गया है कि कर्ली ब्रैकेट 3,4 इस सेट ए का सबसेट है, लेकिन ठीक इससे पहले जब हमने क्वेश्चन के बारे में बताना शुरू करा तो ही आपने सुना होगा मैंने क्या कहा कि ये curly bracket 3,4 as an element, एक एलिमेंट की तरह इस सेट के अंदर है, तो ये गलत है, दिस इज इनकरेक्ट। और हम रीजन ये देंगे because curly bracket 3,4 is an element for A, not the subset. आइए सेकंड पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। अब जबकि हम सेकंड पार्ट पर आएंगे तो आपको थोड़ा सा स्माइल करना पड़ेगा, क्योंकि यही वो रीजन था जो हम दे रहे थे इसके ट्रू होने के लिए। सो दिस इज करेक्ट। तो इसका रीजन हमने ऑलरेडी पहले दे दिया है। आगे बढ़ते हैं, थर्ड पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। ध्यान से देखिए, अब यहां दो दो बार कर्ली ब्रैकेट बना दिए गए हैं, यानी हमने एलिमेंट को एक सेट में रख दिया है और ये एलिमेंट क्या है, 3,4। तो ये डेफिनेटली एक सबसेट है ए का। दिस इज करेक्ट। तो ये पार्ट भी करेक्ट निकला। आगे बढ़ते हैं फोर्थ पार्ट की तरफ। फोर्थ पार्ट में कहा जा रहा है कि 1 is the element of A, this is correct, क्योंकि डेफिनेटली 1 जो है एक मेंबर है ए का और ये इसका एलिमेंट होगा ही। तो देखिए, जब कोई चीज करेक्ट है तो हमारे पास इतना कुछ कहने के लिए नहीं है, लेकिन जब इनकरेक्ट है तो खुद ब खुद कोई ना कोई रीजन हमारे पास आ जाता है। तो यहां देखिए फिफ्थ पार्ट जो है वो फोर्थ की वजह से ही समझ में आ रहा होगा, because 1 is the element of A, therefore 1 can not be the subset of A, hence this part, fifth part जो होगा वो इनकरेक्ट होगा मेरे बच्चों।
आओ स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। अब यहां देखें सिक्स्थ, तो जब मैं सिक्स्थ की बात करता हूं तो हमें फिर से सेट ए को देखना पड़ेगा। हमने क्या करा, वन कॉमा टू कॉमा फाइव से एक नया सेट बनाया और ये तीनों के तीनों एलिमेंट्स वन टू और फाइव इस सेट ए का पार्ट है। तो definitely this set containing three elements one comma two comma five is the subset of A. जैसे कि पार्ट फोर्थ करेक्ट था वैसे ही पार्ट सिक्स भी करेक्ट है। आइए अब अगले तीन पार्ट्स को देखते हैं। अब यहां जो सेवेंथ पार्ट है वो सिक्स्थ पार्ट की वजह से ही हम उसको जस्टिफाई कर पाएंगे और क्लियरली कह पाएंगे that this is incorrect since this is the subset not the set which is the element of A, hence this part is incorrect. आइए आगे बढ़ते हैं, एक बार मैं ये रब कर दूं। एट्थ पार्ट को देखें, वन कॉमा टू कॉमा थ्री। बच्चों ध्यान से देखो, वन कॉमा टू कॉमा थ्री कोई सेट ही नहीं है। This can not be the subset of A because only 3 is not the element of set A. Therefore this is incorrect. मतलब ये तो मीनिंग ही नहीं है ना इसका, तो इसीलिए ये इनकरेक्ट हो जाएगा। और अब फाई को लेकर बहुत कंफ्यूजन है बच्चों को, तो क्या फाई ए का एलिमेंट है? नहीं, phi is not the element of A, therefore incorrect. But phi किसी भी सेट का प्रॉपर सबसेट होता है, मतलब सबसेट तो होता ही है लेकिन प्रॉपर सबसेट होता है। तो टेंथ पार्ट को अगर हम देखें तो हम लिखेंगे फाई इज, ये आप खुद भी लिख सकते हो, दैट फाई इज और null set is the proper subset of every set except for itself. मतलब फाई अपना प्रॉपर सबसेट नहीं होता, सबसेट तो होता है लेकिन प्रॉपर सबसेट नहीं होता, लेकिन वो किसी भी दूसरे नॉन एम्प्टी सेट का प्रॉपर सबसेट होता है। Therefore the tenth part is a correct one, this is correct. आइए अब आखिरी पार्ट की तरफ बढ़ते हैं और इसको समझते हैं। यहां पर एक सेट दिया हुआ है जिसमें अंदर फाई है, बट क्योंकि फाई ए का एलिमेंट नहीं है, यहां पर ध्यान से देखिए सेट ए के अंदर phi is not the element of A, therefore this cannot be the subset of A, so this is incorrect. अगर मान लीजिए यहां सेट ए के अंदर फाई होता तो हम कह सकते थे कि हाँ ये नल सेट है और उस समय ये भी ट्रू हो जाता, यानी जो नाइन्थ पार्ट है वो भी ट्रू हो जाता और जो इलेवेंथ पार्ट है वो भी ट्रू हो जाता। बट अभी अगर हम देखें तो यहां जो आंसर है वो है इनकरेक्ट।
तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आइए अब आगे बढ़ते हैं और कितने सबसेट्स पॉसिबल हैं और पावर सेट क्या होता है उसको समझते हुए हम अगले दो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आइए बढ़ते हैं नंबर ऑफ सबसेट्स की तरफ। बच्चों, क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आइए हम लोग सबसेट्स और पावर सेट के बारे में समझ लेते हैं। मान लीजिए मेरे पास एक सेट है जिसमें दो एलिमेंट्स हैं वन कॉमा टू। तो अब इसके कितने सबसेट्स पॉसिबल हो सकते हैं? एक हो सकता है खुद ए, जो कि इम्प्रॉपर है लेकिन फिर भी सबसेट तो है। दूसरा वन से बना हुआ एक सबसेट यानी एक सेट जो कि ए का सबसेट होगा। ऐसे ही टू, उससे एक सेट बना लिया जो ए का सबसेट है, और फाइव, फाइव तो ए का किसी भी सेट का सबसेट होता ही है। तो ये जो सेट्स आ गए हैं, ये सारे सेट्स, इनको हम कह देते हैं सबसेट्स। और अगर इसको भी मैं कर्ली ब्रैकेट में रख दूं तो उसे पावर सेट कह देते हैं, यानी सारे सबसेट्स का सेट, यानी five curly bracket one curly bracket two या खुद फिर ए, इसको भी रख दिया, तो ये जो सेट बना इसको पावर सेट कहते हैं। और अगर इसको कर्ली ब्रैकेट में नहीं रखते तो ये सारे सबसेट्स अलग-अलग पड़े हुए हैं। तो बच्चों, इस छोटी सी इलस्ट्रेशन से आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब समझिए कि नंबर ऑफ सबसेट्स कितने होते हैं। नंबर ऑफ सबसेट्स ये होते हैं two raised to power m, where m is the cardinal number, total number of elements in A. ये मतलब हुआ। और पावर सेट में भी यही हो जाएगा। पावर सेट में कितने एलिमेंट्स होते हैं वो ये हो जाएगा, जितने सबसेट्स हैं। यहां ध्यान से देखिए, ये सारे के सारे सबसेट्स इस पावर सेट के तो एलिमेंट्स हो गए। तो number of elements in power set will be two raise to power m, जो कि नंबर ऑफ सबसेट्स हैं ए के। उम्मीद है आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा और इसी कॉन्सेप्ट को लेते हुए हम लोग अब क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आइए फोर्थ क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं। Write down all the subsets of the following sets. तो सबसे पहले ए एक सिंगल एलिमेंट है, तो आपको मालूम है टू रेज टू, क्योंकि इसकी कार्डिनैलिटी वन है तो टू रेज टू पावर वन यानी दो सबसेट होने वाले हैं इसके। सो फर्स्ट पार्ट के जो सबसेट्स होंगे वो होंगे खुद ये सेट ए और दूसरा नल सेट। देखिए ये दोनों आंसर्स आ गए। अब हम आगे बढ़ते हैं, सेकंड पार्ट की तरफ चलते हैं। सेकंड पार्ट है ए कॉमा बी, जिसको अभी अभी हमने इसके थ्रू समझा था। अब देखिए वन के बदले ए ले लीजिए और टू के बदले बी ले लीजिए, तो देखिए कितनी आसानी से हम इसे कर पाएंगे, समझ पाएंगे। पहला सेट ये खुद जो सेट दिया हुआ है, दूसरा सेट ए एलिमेंट के साथ बन सकता है क्योंकि ए और बी इसके एलिमेंट्स हैं, इस वजह से। तीसरा सेट बी के साथ और जो फोर्थ है वो फाइव होगा। क्योंकि इसकी कार्डिनैलिटी टू है इसलिए total subsets two raise to power m, m हमने लिया कार्डिनल नंबर, तो आंसर आना चाहिए था फोर। तो देखिए चार हमने सबसेट्स बना दिए। आगे बढ़ते हैं और अब थर्ड सेट की तरफ आते हैं जिसमें तीन एलिमेंट्स हैं। तो आपको पता होना चाहिए टू रेज टू पावर थ्री यानी एट सबसेट्स बनेंगे। तो बहुत ध्यान से हम लोग आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले ये सेट खुद आ जाएगा, फिर हम क्या करेंगे, कोई दो दो एलिमेंट्स ले लेंगे। जैसे मैंने यहां वन कॉमा टू लिया, कर्ली ब्रैकेट में रख दिया, फिर मैंने टू कॉमा थ्री का कॉम्बिनेशन ले लिया, कर्ली ब्रैकेट में रख दिया, और फिर वन कॉमा थ्री का कॉम्बिनेशन ले लिया। इसके बाद सिंगल एलिमेंट्स लेते हुए यहां तीन सेट्स हमने प्रिपेयर कर लिए जो कि सबसेट्स हैं, और लास्ट में नल सेट आ गया। अब हम इसे काउंट करके देखते हैं। तो जब हम काउंट करेंगे तो ये होगा one two three four five six seven eight, eight sets बन गए। और ये सारे के सारे sets one comma two comma three के सबसेट्स हो गए। आइए इस क्वेश्चन के आखिरी पार्ट की तरफ बढ़ते हैं और ये बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि यहां नल सेट दिया हुआ है और आप जानते हैं कि नल सेट की कार्डिनैलिटी यानी कार्डिनल नंबर जीरो होता है। तो यहां पर जो सबसेट्स आएंगे वो टू रेज टू पावर जीरो यानी ये खुद होगा। तो इस तरह से हमने सबसेट्स को समझ लिया। अब इन सारे सबसेट्स को अगर हम एक कर्ली ब्रैकेट में डालते हर एक पार्ट के अंदर तो वो बन जाते पावर सेट्स। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव को देखिए, यहां सिर्फ एलिमेंट्स बताने हैं। How many elements has power set of A if A itself is a null set? यानी पावर सेट ऑफ ए के कितने एलिमेंट्स होंगे जब ए खुद नल सेट है। तो सबसे पहले नंबर ऑफ एलिमेंट्स मैं फिर से लिख देता हूं, हमने हालांकि लेक्चर के बिगिनिंग में इसकी बात करी थी। Number of elements of Power set of A if A has m elements, यानी इसकी कार्डिनैलिटी m है, is equal to 2 raised to power m। अब क्योंकि यहां पर a 5 के इक्वल है तो इसकी जो कार्डिनैलिटी है वो क्या है, 0, तो 2 रेज्ड टू पावर 0 क्या हो जाएगा, 1। यानी पावर सेट ऑफ A या फिर power set of null set would be 1, यानी ये खुद होगा, यानी इसके नंबर ऑफ एलिमेंट्स जो होंगे वो 1 होंगे। और अगर हमें कोई कहे कि वो क्रिएट भी करके बताइए तो ये रहा वो सेट, ये देखिए। तो बच्चों इस पार्ट में हम लोग सिर्फ फिफ्थ क्वेश्चन तक करेंगे, आगे हमें करना होगा इंटरवल्स। इसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियो हमने यहां डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाला हुआ है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है अगले क्वेश्चंस को करने के लिए। तो पहले उस वीडियो को अच्छे से समझिए, उस पर नोट्स बनाइए और हम आएंगे अगले पार्ट में जिसमें हम बाकी बचे हुए क्वेश्चन इस एक्सरसाइज के सॉल्व करने वाले हैं। बच्चों पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए।